नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल। आप सभी अध्ययन करने वाले मित्रों को आपके ही अपने YouTube channel arts class के ऊपर में स्वागत है। आज 12वीं कक्षा का जो एग्ज़ाम देने वाले जो विद्यार्थी हैं, जो 2023 में एग्ज़ाम देंगे और जिनका पेपर Geography यानी भूगोल है, उनके लिए कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का हम सीरीज लेकर के आए हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए ब्रह्मास्त्र साबित हो जाएगा। तो चलिए इसी तरह के कुछ प्रश्न आते हैं, कोई भारी प्रश्न नहीं है। अब तक आप क्या पढ़े हैं, आप प्रश्नों को देख करके थोड़ा सा जो है आप अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा लीजिए। <clears throat> सबसे पहले आपके सामने प्रश्न लग गया, एकदम क्लियर आपको दिख रहा होगा। निम्नलिखित में से कौन पर्यटन नगर नहीं है? आपको पर्यटन नगर नहीं चूज कर, पर्यटन नगर है तो एक पर्यटन नगर चूज करना है। नैनीताल होगा या अंकलेश्वर होगा या कानपुर होगा या फिर पटना होगा। फटाफट बताएंगे इसमें से कौन एक पर्यटक नगर है। पटना पर्यटक नगर नहीं है, बिहार में पड़ता है। कानपुर की बात कर ले, ये औद्योगिक नगर है। अंकलेश्वर की बात कर ले तो यहाँ पे खनिज तेल का उत्पादन किया जाता है, पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है, गुजरात में पड़ता है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा, यानी नैनीताल। तो याद रखेंगे ये आपका फर्स्ट ही सही हो जाएगा ए। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। चूंकि आज बहुत मेहनत की है आपके लिए, शायद आपको बढ़िया से नहीं दिखता था पहले, इसीलिए एकदम बढ़िया से क्लीन लिख करके लाए हैं और लाइक कर लीजिएगा सबसे पहले ही आप लोग। <clears throat> अगले प्रश्न है, मेगा नगर की जनसंख्या कितनी होती है? ऑप्शन वन दिख रहा होगा आपको 10 लाख, ऑप्शन दो 50 लाख से अधिक, ऑप्शन तीन 50 लाख से कम और ऑप्शन चार 1 लाख। जल्दी से बताएंगे मेगा नगर जो होता है उसकी पॉपुलेशन जनसंख्या कितनी होती है। फटाफट से कमेंट करेंगे, बताइए मेगा नगर की जनसंख्या कितनी होती है। आप जो है अपना चैट बॉक्स में या फिर कमेंट बॉक्स में आप देख करके छोड़ दीजिए, हम लोग देख लेते हैं कि कितना आप सही कर पा रहे हैं। ठीक है, तो <clears throat> चलिए यहाँ पे सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सर 50 लाख से अधिक होती है। मेगा नगर की बात कर ले तो 50 लाख से अधिक, 10 लाख से लेकर करके और 50 लाख की जो पॉपुलेशन होगा वो महानगर होगा, और महानगर से आगे की अगर बात कर ले तो वो मेगा नगर हो जाता है। चलिए मेगा सिटी जिसको बोलते हैं। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बढ़ेंगे, अगला प्यारा सा प्रश्न है, फटाफट देखेंगे। ये प्रश्न है निम्नलिखित में से किस प्रकार की बस्तियां, ध्यान देंगे, निम्नलिखित में से किस प्रकार की बस्तियां सड़क, नदी या फिर नाहर के किनारे होती है। गौर से देखेंगे, सड़क, नाहर और नदी के किनारे होती है, उस बस्ती का नाम बताना है। रैखीय बस्ती होगा या वृत्ताकार होगा या वर्गाकार होगा या फिर चौक पट्टी वाली बस्तियां होंगे। फटाफट बताएंगे किस तरह की बस्तियां होंगे, सड़क के किनारे, नदी के किनारे या फिर नहर के किनारे। जल्दी से बताएंगे। तो यहाँ पे सही जवाब जो हो जाएगा सर वो हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन सही है, रैखीय बस्तियां। सड़कें इस तरह से होंगे और सड़क के किनारे किनारे जो बस्तियां इस तरह से लोगों के मकान होंगे ये एक रैखीय होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा आपका तीसरा का ए। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बढ़े तो अगला सा बहुत महत्वपूर्ण और बढ़िया सा प्रश्न है। ये है प्रश्न कि बाह्य स्रोतन, जिसको कहते हैं आउटसोर्सिंग, बाह्य स्रोतन सहायक है। फर्स्ट है ऑप्शन आपको दिख पा रहा होगा दक्षता सुधारने में, दूसरा है विकासशील देशों में रोजगार बढ़ाने में, तीसरा है कीमतों को घटाने में, चौथा है इनमें से सभी। फटाफट बताएंगे कि बाह्य स्रोतन क्यों कराए जाते हैं, तो जल्दी से कमेंट करेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए फोर का कौन सा ऑप्शन सही होगा, फटाफट फटाफट। चलिए तो यहाँ सही हो जाएगा कि इनमें से सभी। ठीक है, बाकी हम लोग इस पर डिस्कस किए हैं ऑफलाइन में, ये सारा चीज़ आपको पढ़ा दिया गया है। <clears throat> अब यहाँ पे अगले प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन एक तृतीय क्रियाकलाप है? तृतीय क्रियाकलाप यानी बात कर ले तो टर्शियरी एक्टिविटीज़ को सेलेक्ट करना है। आखेट होगा या मछली पकड़ना या कृषि कार्य या फिर व्यापार। बताना है आपको कि तृतीय क्रियाकलाप से संबंधित कौन होगा। आखेट की बात कर ले तो प्राथमिक क्रियाकलाप क्या आता है, मछली पकड़ना प्राथमिक क्रियाकलाप, खेतीबाड़ी प्राथमिक क्रियाकलाप और तृतीय क्रियाकलाप जो होगा वो आपका व्यापार। सारा चीज़ समझा दिए। जैसे जैसे क्रियाकलाप पहला से दूसरा में आएंगे थोड़ा सा इसमें इनकम बढ़ जाता है सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में। अगर तीसरा अगर आएंगे टर्शियरी एक्टिविटीज़ में तो थोड़ा सा इनकम के आधार पर भी देखें तो इनकम भी और क्या होता है तो लोगों का बढ़ जाता है। और फिर उच्च बौद्धिक कार्य करेंगे तो उसमें भी और ज़्यादा इनकम भी होगा। <clears throat> चलिए अगले बहुत बढ़िया प्रश्न है, ये तो कई बार एग्जाम में पूछ लिए गए हैं, एकदम बढ़िया प्रश्न है कि मसाई क्या है? एक कृषि उपज है या एक जनजाति है या एक चिकित्सक है या फिर एक मरुभूमि है? फटाफट बताएंगे कि मसाई क्या है। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन हो जाएगा सर, मसाई एक जनजाति है। ये याद रखेंगे, मसाई एक क्या है, जनजाति है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगले Geography का बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने लेकर के आ गए, फटाफट देखेंगे यहाँ पे कि किस वर्ष से यूएनडीपी, ध्यान देंगे किस वर्ष से यूएनडीपी या यूएनडीपी मानव विकास सूचकांक प्रकाशित कर रही है। मानव विकास सूचकांक यानी एचडी अगर आई की बात कर ले, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, इसका बात कर ले कि कौन, एक टाइम बताना है डेटिंग कि किस वर्ष से यूएनडीपी इसको प्रकाशित कर रही है, 1985 से या फिर 1999 से, 1990 से या 1995 से। जल्दी से बताना है कि किस वर्ष से, <clears throat> जल्दी से फटाफट बताएंगे तो ध्यान सुनेंगे। वहाँ हम लोग जब पढ़े थे ह्यूमन डेवलपमेंट में तो पाकिस्तानी अर्थशास्त्री जो थे जिनका नाम डॉक्टर महबूब उल हक है, उनकी जो वकालत है वो भारतीय जो अर्थशास्त्री हैं अमर्त्य सेन, अमर्त्य सेन के द्वारा ही वकालत की गई थी यूएनडीपी में। और उसके बाद से 1990 से याद रखेंगे मानव विकास सूचकांक जो है वो की जा रही है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन सी हो जाएगा, सतमा का सी ऑप्शन सही है, सेवन के सी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़े। निम्नलिखित में कौन आयु वर्ग कार्यशील जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है? कार्यशील जनसंख्या का प्रतिनिधित्व कौन करता है? 15 से 25 वर्ष के आयु के आयु के व्यक्ति, या फिर 15 से 50 वर्ष, या फिर 15 से 59 वर्ष, या फिर होता है 18 से 60 वर्ष। ठीक है, तो Geography के अनुसार आपको बताना है कि कार्यशील आयु जनसंख्या कौन होता है। तो भाई कार्यशील आयु जनसंख्या 15 से लेकर के और उनसठ वर्ष होता है। तो ये फिर Geography की बातें हो गई, साइकोलॉजी में चेंज हो जाता है, सोशोलॉजी में, ये Home science में भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, इनमें से निम्न में से कौन सा एक जनसंख्या परिवर्तन का कारण नहीं है? किसके कारण जनसंख्या जो है वो परिवर्तन नहीं होता, या तो बढ़ नहीं सकता है ना तो घटता है। प्रवास के कारण, आवास के कारण, जन्म के कारण, मृत्यु के कारण। फटाफट बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए मृत्यु अगर ज़्यादा जन्म ज़्यादा मरेंगे लोग तो पॉपुलेशन कम सकते हैं, और मृत्यु दर अगर कमेगी तो पॉपुलेशन बढ़ती है, तो इससे परिवर्तन होता है जनसंख्या। जन्म ज़्यादा लेगा तो जनसंख्या में वृद्धि हो सकते हैं, जन्म कम लेंगे तो पॉपुलेशन जो है वो कम जाते हैं, इससे भी परिवर्तन होंगे।
प्रवास की बात कर लें, अगर मान लेते हैं एक शहर है, ये एक शहर है, यहाँ से लोग यहाँ चले जाएंगे तो यहाँ की पॉपुलेशन कम जाएगी और यहाँ की पॉपुलेशन बढ़ जाएंगी, तो जनसंख्या परिवर्तन है। लेकिन अगर यहाँ शहर में केवल मकान अगर बना देंगे तो जरूरी नहीं कि मकान केवल बढ़ने से लोगों का जो है संख्या बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि प्रवास में परिवर्तन का कारण जो है वो नहीं है, जनसंख्या परिवर्तन के कारण, तो सही ऑप्शन हो जाएगा आपका आवास। क्लियर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़े तो <clears throat> अगला बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, ये आपका फर्स्ट चैप्टर से लिया गया है 12th class के। ये है नवनिश्चयवाद से संबंधित कौन है, बताना है नवनिश्चयवाद से संबंधित कौन है, ब्लास साहेब है या फिर हम्बोल्ट है या रैटजल है या फिर टेलर है। फटाफट बताएंगे नवनिश्चयवाद से संबंधित कौन है। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएंगे आपके टेलर साहेब। नवनियतिवाद की विचारधारा यही दिए थे, जिनको कहते हैं रुको और जाओ, या फिर कहेगा ट्रैफिक सिग्नल के आधार पे, तो यही हो जाएंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की अगर हम बात कर ले तो अगला बहुत बढ़िया सा प्रश्न है ये, चलिए ध्यान से देखेंगे, इसको थोड़ा सा साइड कर ले, यही रह पाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा आ, कौन सा पतन पूर्वी तट पर स्थित है, फटाफट बताना है। कांडला होगा, मुंबई होगा, न्यू मंगलोर होगा या फिर चेन्नई होगा, फटाफट बताएंगे। वो सट जा रहा था, वही कलर मैचिंग हो जा रहा था ना। चलिए तो देखिए <clears throat> Bharat में दो ही तो तट ही है ना सर, दो ही तट है। ये हमारा हो गया जा कर करके, एक मिनट, ये हमारा मोटा मोटी पूर्वी तट हो गया, सॉरी ये तट हो गया दो गो। और कह रहा है कि पूर्वी तट पर स्थित है, पूर्वी तट पर बंदरगाह। तो कांडला बात कर ले तो ये गुजरात में है, तो कांडला गुजरात में है, मुंबई ये, ये पर है, मंगलोर इधर कर्नाटक में है। तो ये बात कर ले तो ये जो हमारा तट हो गया ये पश्चिमी हो गया, और ये वाला है तो पूर्वी। और यहाँ पे चेन्नई की बात कर ले तो तमिलनाडु के एकदम कॉर्नर के पास ये चेन्नई यहाँ पे है, तो ये पूर्वी तट पर है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा चेन्नई। चलिए आप इस तरह से हम ध्यान दीजिएगा बात को, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा सर, तो चेन्नई हो जाएगा। चलिए अगले बारह नंबर प्रश्न की ओर अगर देखिए तो बहुत बढ़िया सा प्रश्न है और इसमें बच्चे का कन्फ्यूजन बढ़ जाता है, जो बुक्स पढ़ते हैं उनके लिए कोई कन्फ्यूजन ही नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव भूगोल से संबंधित नहीं है, आपको बताना है। फर्स्ट है क्षेत्रीय विभिन्नता, दूसरा है मात्रात्मक क्रांति और तीसरा है क्रांति, ये बिंदु है छूट गया होगा। चलिए ये सी है स्थानिक संगठन, चौथा है अन्वेषण एवं वर्णन। फटाफट से बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही होगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव भूगोल से संबंधित नहीं है, फटाफट बताएंगे। तो इसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी, मात्रात्मक क्रांति। जब बुक्स पढ़ रहे थे तो उसमें बताए थे कि मात्रात्मक क्रांति होती है जिसमें मैप वगैरह ये सब कंप्यूटराइज कर दिए जाते हैं, जो कि अधिकांश विद्वान इसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। चलिए <clears throat> निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि वाला महाद्वीप आपको बताना है। इस यूरोप हो गया या फिर अफ्रीका होगा या फिर ऑस्ट्रेलिया होगा या फिर एशिया है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि कहाँ देखी जाती है ये बताना है आपको। चलिए अक्सर बच्चे यहाँ पे गलती क्या करते हैं कि लगता है कि एशिया में सबसे ज़्यादा आबादी है। ये सही बात है कि विश्व के जितने भी आबादी पाए जाते हैं उसका लगभग अगर बात कर ले तो ये बुक्स में भी पढ़ना है कि मात्र 10% स्थल पे 90% आबादी पाए जाते हैं और बात कर ले हम लोग एशिया में, जिसमें अगर 60% वर्ल्ड में पॉपुलेशन की बात कर ले तो 60% पॉपुलेशन मात्र दुनिया के 10 देश में ही 60% पॉपुलेशन है। बाकी 200-250 से प्लस जो देश आज के डेट में हो गए हैं तो उनके यहाँ अगर 10 देश को अगर हम दुनिया के हटा लें उसमें से, तो बाकी लगभग 250 के आसपास में जो देश है वहाँ वर्ल्ड की 40% ही पॉपुलेशन है। और इसमें से 10 जो ऐसे देश है दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला, उसमें से 6 गो जो देश है वो अपना इंडिया के अंदर में है, सॉरी इंडिया के अंदर बोल रहे हैं, एशिया के अंदर में है। तो बच्चे को लगता है कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला सब कंट्री जैसे चीन है, भारत है, सब तो एशिया में है, तो यहाँ एशिया की जनसंख्या वृद्धि ज़्यादा होगी। तो ऐसे प्रश्न आपका गलत हो जाते हैं, क्योंकि हम बुक्स में बताएं कि, कि जनसंख्या का ये जनसंख्या वृद्धि पूछ रहा है, तो जनसंख्या वृद्धि दर की अगर हम बात कर लें तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि दर कहाँ है, तो अफ्रीका में है। ठीक है, तो ये यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। ओहो, चलिए ये होगी आपका महाद्वीप में, याद रखेंगे कहाँ है, तो अफ्रीका में। कहता कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पाई जाती है, तो एशिया में हो जाएगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की ओर हम देखेंगे तो अगला प्रश्न है, मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की देन है। मानव विकास ह्यूमन डेवलपमेंट अभी बात कर रहे थे, उसकी किस व्यक्ति का देन है ये आपको बताना है। अमर्त्य सेन के या डॉक्टर ये मनमोहन सिंह के या महबूब उल हक के या फिर एपीजे अब्दुल कलाम के। फटाफट बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो सी हो जाएगा, डॉक्टर महबूब उल हक। यही वो अर्थशास्त्री हैं जो पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तानी अर्थशास्त्री हैं और यही अवधारणा ये दिए थे। तो चौदह का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न को देखेंगे, निम्न में से कौन सी रोपण फसल नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखने में इजी लग रहा है लेकिन बहुत पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रोपण फसल नहीं है, रबर, चाय, गन्ना या फिर चावल। तो याद रखेंगे रबर अधिक वर्षा है, रोपण फसल कहते हैं किसको, वैसा फसल जिसको हम लोग खेत में एक बार लगा देते हैं लेकिन उसका लाभ हम लोग कई बार प्राप्त करते हैं, तो उसको चूज करना है। मतलब गन्ना एक बार खेत में लगाएंगे ना, कई बार हमको गन्ना मिल जाता है। चाय लगाएंगे, ये झाड़ी टाइप का होता है, इसके पत्तियों को तोड़ तोड़ के, रबर भी उसी तरह के पौधा है। यहाँ पे जो चावल होगा वो नहीं होगा, ये ध्यान से सुनेंगे। कह रहा रोपण फसल नहीं है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो चावल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगले सोलह नंबर प्रश्न है, पर्वतों एवं ऊंचे पठारों पर किस प्रकार की बस्ती पाई जाती है। जो पर्वतीय इलाका होगा वहां पे कौन सी बस्तियां होती है, वृत्ताकार, रेखीय, सीढ़ी नुमा या फिर आयताकार। फटाफट बताएंगे। वृत्ताकार नहीं होगा, ये आपका कोई तालाब के आसपास होंगे। रेखीय की बात कर ले तो ये या तो रेलवे लाइन होंगे या फिर सड़क होंगे या नहर होंगे, तो इसके किनारे या नदी उदी के किनारे आपका रेखीय बस्ती देखे जाएंगे। यहाँ पे सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका सीढ़ी नुमा हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो सी ऑप्शन सही है, सोलह का सी। सत्रह नंबर प्रश्न अगर बात कर ले तो भारत के किस राज्य में बांस से ड्रिप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है। याद रखेंगे बांस से ज़्यादातर ड्रिप सिंचाई जो है वो किए जाते हैं। बताना है आपको, ऑप्शन वन है तमिलनाडु, दूसरा मेघालय, तीसरा बिहार और चौथा पंजाब। तो यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न के अगर सही ऑप्शन की हम बात कर ले तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ड्रिप सिंचाई तो मेघालय, यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा बी। सत्रह का क्या हो जाएगा बी, ये ध्यान रखेंगे सत्रह के बी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न के बढ़े, अठारह नंबर प्रश्न, एक मिनट।
चलिए अठारह नंबर प्रश्न है, भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क है। भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क कौन सी है? सीमांत सड़क या ट्रांस मेट्रो सड़क या फिर एक्सप्रेस वे, या चौथा है स्वर्णिम चतुर्भुज। फटाफट बताएंगे भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क मार्ग को क्या कहते हैं। तो चलिए <clears throat> हम लोग देखे थे, अगर मोटा मोटी इस तरह से स्क्रीन पे तो उंगली चलता नहीं है, एक मिनट, लेकिन ट्राई कर देते हैं, ट्राई करने में क्या जाता है, बहुत लंबा हो जाएगा, उंगली नहीं चल रहा, छोटा स्क्रीन है। तो <clears throat> चलिए हम मोटा मोटी बताएं, ऊपर में नॉर्थ में दिल्ली और इधर पश्चिम साइड में मुंबई और इधर दक्षिण अगर ईस्ट की बात कर ले तो चेन्नई और इधर में पूरब की ओर कोलकाता। तो चार बड़े महानगरों को जोड़ने वाली जो <clears throat> सड़क है इसको हम लोग दसवां में भी पढ़ना था और बारहवां में भी, इसको कहते हैं चतु स्वर्णिम चतु चतुर्भुज मार्ग, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, जिसमें दिल्ली महानगर में ये आपका मुंबई, ये आपका चेन्नई और इधर में कोलकाता, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हो गया डी ऑप्शन सही। अठारह देख लिए हम लोग। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, अंगूर की खेती कहलाती है। फटाफट बताएंगे अंगूर की खेती क्या कहलाती है? सेरीकल्चर, विटीकल्चर, पिसीकल्चर या इनमें से कोई नहीं। फटाफट बताएंगे अंगूर की खेती की बात कर ले तो ये आपका विटीकल्चर कहलाती है, ठीक है। चलिए बीस नंबर प्रश्न है, ज्योग्राफिया जनरलिस के लेखक कौन थे? ज्योग्राफिया जनरलिस के लेखक कौन थे? सैंपल यानी वही एलन सी सैंपल। दूसरा है वारेनियस लिखल है, होता है वारेनियस। तीसरा है रेटजेल, रेटजेल लिखल है, कोई दिक्कत नहीं, बड़ी मिस्टेक होता है, रेटजेल। अगला है डार्विन। तो फटाफट बताएंगे ज्योग्राफिया जनरलिस के लेखक कौन है? ज्योग्राफिया जनरलिस के लेखक यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएंगे वारेनियस, ठीक है। चलिए अगला इक्कीस नंबर प्रश्न है, अंकलेश्वर क्षेत्र है। अंकलेश्वर क्षेत्र है बताना है आपको, असम में या फिर राजस्थान में या फिर आंध्र प्रदेश में या फिर गुजरात में। फटाफट बताएंगे अंकलेश्वर क्षेत्र कहाँ है। चलिए तो ये हमारा जो गुजरात का भाग है, तो गुजरात में ये खंभात की खाड़ी है, ठीक है। ये खंभात की क्या है सर? तो खाड़ी है। ये वाला जो भाग देख रहे हैं ये पानी पानी है पूरा सा, ये देख रहे हैं ये पूरा पानी है, अरब सागर वाला है और यहाँ पे खाड़ी है। और ये खाड़ी की अगर हम बात कर ले तो ये खाड़ी से लेकर के गुजरात के मैदान तक तीन क्षेत्र हैं, जिसमें आपका एक है, याद रखेंगे क्या किधर गया, अंकलेश्वर, दूसरा है नौगांव और तीसरा है कलोल। ये तीनों प्रमुख ऐसे क्षेत्र हैं जो गुजरात में पड़ते हैं और ये आपका पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र भी है। तो इस तरह से भी प्रश्न पूछे, किसी तरह से पूछे, आप ध्यान रखेंगे ये पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है। कहाँ पड़ता है ये? तो ये गुजरात में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? गुजरात में। तो चलिए हमें लगा रहा है कि अगर आप अच्छा कर पा रहे हैं तो कोई बड़ी बात नहीं, प्रश्न बनेगा, धीरे धीरे और भी शिफ्ट प्रश्न को हार्ड करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम काफ़ी सारे प्रश्न आपको अभ्यास करा करके और आपके board exam के लिए आपके अंदर में कॉन्फिडेंस लाने का काम करेंगे। तो अगर जितना बन रहा है, ज़्यादा बन रहा है तो ठीक है, अगर कम बन रहा है तो और अभ्यास की जरूरत है, थोड़ा सा और अभ्यास आप करिए। ज़्यादा अब पढ़ने का टाइम खत्म हो गया, आपको ज़्यादा पढ़ना उढ़ना नहीं है, विद्वान नहीं बनना है। बोर्ड में अच्छे नंबर लाने के लिए जितना आप अभ्यास करिएगा अभी ऑब्जेक्टिव का, उतना ही आपका मार्क्स जो है वो बेटर आएगा। चलिए वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए हम आपका दिल से आभार व्यक्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़।